Good morning dear students, मैं Pragya Sharma स्वागत करता हूं कोहे इंटरनेशनल स्कूल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आज के वीडियो में आप सब मेरे साथ स्टडी करने वाले हैं यूनिट नंबर सेकंड, जिसका नाम है the Adventures of ToTo. The Adventures of ToTo, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, एडवेंचर्स मतलब साहसिक कार्य, रोमांचपूर्ण कार्य, बहादुरीपूर्ण कार्य। एज you like, जो आप चाहो वो अर्थ लगा सकते हो। मेरे हिसाब से अर्थ है एडवेंचर्स ऑफ टोटो, टोटो के रोमांचकारी कर्तव्य, रोमांचकारी कार्य। कहानी जो है लिखी गई है रस्किन बॉन्ड के द्वारा, जो कि एक बहुत ही प्रसिद्ध लेखक हैं और बहुत ही सीधे और जीवंत रूप में अपनी कहानियों को लिखते हैं, जिससे किसी भी पढ़ने वाले व्यक्ति को समझने में कहीं भी कोई कठिनाई नहीं होती है। Ruskin Bond Adventures of ToTo में एक बंदर का वर्णन करते हैं कि एक बंदर जिसको तांगे वाला पाल कर रखता था और वह तांगे वाला उस बंदर को एक फीडिंग ट्रॉ, एक नांद के पास बांध कर रखता था। तो एक कैरेक्टर दादाजी, वो दादाजी किसी दिन ऐसे ही टहलने के लिए जाते हैं और तांगे वाले के पास उस बंदर को देख लेते हैं। जब दादाजी की निगाह उस बंदर पर पड़ती है तो दादाजी को बड़ा अजीब सा लगता है। उस नांद के पास बंदर को देख करके दादाजी जो होते हैं कुछ सोचने लगते हैं और वो विचार करते हैं कि ये प्यारा सा छोटा सा जो बंदर है इस नांद के पास बड़ा अनुपयुक्त सा, बड़ा विचित्र, बड़ा अजीब सा लग रहा है, तो क्यों ना मैं इसको अपने साथ ले चलूं। जैसा कि लेखक रस्किन बॉन्ड ने बताया, दादाजी अपने घर पर और भी पालतू जानवरों को रखते हैं, अर्थात उनका घर कहीं ना कहीं एक मिनी जू, एक छोटा चिड़ियाघर है। तो दादाजी ये सोचते हैं कि यह बड़ा अनुपयुक्त सा लग रहा है यहाँ, मे बी पॉसिबल इसकी यहाँ पर अच्छी तरह से देखभाल नहीं हो पा रही है, तो क्यों ना मैं इसको अपने व्यक्तिगत चिड़ियाघर में शामिल कर लूँ। इसलिए दादाजी उस तांगे वाले को पाँच रुपए की राशि देकर उस बंदर को खरीद लेते हैं और अपने चिड़ियाघर में ले आते हैं। अब कहानी का दूसरा पार्ट आता है दादी माँ, कि दादी माँ जो होती हैं वो जब भी दादाजी किसी नए प्राणी को, किसी नए पक्षी या पशु को लेकर आते हैं तो वो बहस छेड़ देती हैं। अर्थात दादी को जानवरों से, पक्षियों से प्रेम नहीं है। दादी माँ दादाजी से कहती हैं क्या फिर एक नई चीज़ उठाकर ले आए, इसकी देखभाल कौन करेगा, कौन इनके मलमूत्रों को साफ करेगा, कौन इसे खाना खिलाएगा। इस प्रकार से कहीं ना कहीं दादी जो हैं, जब भी कोई नया जानवर आता है, दादाजी से एक बखेड़ा सा खड़ा कर देती हैं। तो दादा का एक पोता भी होता है।
तो दादा उस बंदर के बारे में पोते को बतलाते हैं। तो पोता और दादा दोनों मिलकर ये निर्णय लेते हैं कि जब तक दादी अच्छे मूड में नहीं आ जाती, अर्थात जब तक उन दोनों को ये नहीं लगता कि दादी का मिजाज ठीक है, दादी एक अच्छे स्वभाव में है, तब तक इस छोटे से प्यारे से बंदर की उपस्थिति को रहस्य बनाकर रखा जाए, अर्थात दादी को इस बंदर के बारे में पता ना चले। तो दोनों इस बात पर सहमत हो जाते हैं और सहमत होने के बाद पोते का बेडरूम होता है, बेडरूम के पास में ही एक छोटी सी कोठरी होती है। दादा और पोता दोनों मिलकर के उस बंदर को उस बेडरूम के पास बनी हुई कोठरी में रख देते हैं। वहाँ कोठरी में ही दीवार के पास एक कील ठुकी हुई होती है, वह कस कर के उस बंदर को उस कील से बांध देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। थोड़े घंटे व्यतीत होते हैं तो दादा और पोता दोनों ही सोचते हैं कि बंदर उस जगह बंधा बंधा परेशान हो गया होगा, तो वह थोड़ा सा इधर उधर उछल कूद कर ले, कुछ खा पी ले, इसलिए वह उसको आज़ाद करने, मुक्त करने के लिए कमरे में आते हैं। कमरे में आते हैं तो वो देख कर के चौंक जाते हैं। दादा और पोता दोनों के दोनों एकदम हक्के बक्के रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि कमरे की वो दीवारें, जिन दीवारों को अच्छे अच्छे सजावटी कागजों से सजाया गया था, वो सजावटी कागज उन दीवारों पर से फट चुके थे और दीवारें अब नग्न अवस्था में प्लास्टर और ईंटों को चमका रही थी। दूसरी बात कि पास में ही पोते का ब्लेजर टंगा होता है, उस ब्लेजर को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है, अर्थात बंदर उस ब्लेजर के भी चीथड़े-चीथड़े कर देता है और खूंटी को अपने नियत स्थान से निकाल देता है। तो पोता इन सारी चीज़ों को देख करके बड़ा ही स्तब्ध रह जाता है और मन में विचार करता है कि अगर इन सभी चीज़ों के बारे में दादी को पता लगा तो क्या होगा, दादी माँ तो आज घर में रहना दुश्वार कर देगी, बहुत ही बड़ा बवंडर खड़ा करेगी। वो मन ही मन ये सोचने लगता है। लेकिन सोचते सोचते ही उसकी निगाह दादाजी की ओर जाती है तो वह दादाजी को देखकर फिर चौंक जाता है। क्यों? क्योंकि दादाजी बड़े खुश नजर आते हैं। दादाजी बंदर के द्वारा किए गए कामों से, बंदर के द्वारा किए गए प्रदर्शनों से एकदम प्रसन्न नजर आते हैं। वो ये सोचते ही नहीं है कि दादी क्या कहेगी, बल्कि वो तो ये कहते हैं कि यदि अपन कुछ समय बाद आते, अर्थात अपन ने आने में थोड़ी जल्दी कर दी, यदि अपन कमरे में थोड़ा और समय बाद आते तो यह बंदर जो आपके ब्लेजर के छोटे-छोटे टुकड़े हैं, इन टुकड़ों को जोड़-जोड़ करके एक रस्सी बना लेता और रस्सी बना करके खिड़की के माध्यम से बचकर भाग जाता। बड़ा चंट है ये। इस प्रकार से दादा और पोता बात करते हैं। अब क्या होता है, एक दो दिन बीतते हैं और एक दो दिन के बाद दादाजी उस नए नवेले बंदर को सर्वेंट्स क्वार्टर, नौकरों के क्वार्टर में एक बड़े से पिंजरे में रखकर बंद कर देते हैं।
बंदर जो होता है वह वहाँ किसी भी जानवर के साथ मेलजोल नहीं कर पाता है। वहाँ पर एक कछुआ होता है, एक बकरी होती है, खरगोश होते हैं, एक गिलहरी होती है, उनमें से किसी भी जानवर के साथ तालमेल नहीं बैठा पाता है। वह परेशान होता है और उन लोगों को भी परेशान करता रहता है। किसी को रात में सोने नहीं देता, किसी की पूंछ खींच ली, किसी के कान को काट लिया, इस प्रकार की हरकतें वह करता रहता है। अब बात आती है कि दादाजी जो हैं वो पेंशन भोगी हैं, रिटायर हो चुके हैं, तो इसलिए उनको अपनी पेंशन लेने सहारनपुर जाना पड़ता है। तो दादा विचार करते हैं कि बंदर है, बखेड़ा खड़ा कर रहा है, परेशान कर रहा है अन्य दूसरे जानवरों को, ऐसा ना हो कि मैं यहाँ से जाऊँ और मेरी अनुपस्थिति में ये कुछ और कर दे और जिससे दादी का मूड खराब हो, दादी का मिजाज खराब हो और दादी इसको फेंक दे, भगा दे। तो दादाजी और पोता मिलकर निर्णय ले लेते हैं कि दादा आप पेंशन लेने सहारनपुर जा रहे हो तो इस बंदर को भी अपने साथ ले जाओ। तो दादा उस बंदर को अपने साथ ले जाने का निश्चय कर लेते हैं। फिर पोता कहता है कि मैं दुर्भाग्य से किसी कारणवश उस यात्रा पर दादा के साथ नहीं जा पाया, लेकिन यात्रा के दौरान जो कुछ भी हुआ वो दादा ने मुझे आने के बाद पूरा विस्तार से समझाया। अब दादाजी सुना रहे हैं कि होता क्या है कि बंदर को ले जाने के लिए एक बड़ा सा मजबूत सा कैनवास का थैला तैयार किया जाता है। उस कैनवास के थैले में, पेंदे में, अर्थात उसके तले में कुछ घास फूस रखी जाती है और वह घास फूस युक्त जो कैनवास का थैला होता है वह टोटो के लिए एक नया घर बन जाता है। टोटो उसमें रख दिया जाता है। उसके खुले हुए भाग से केवल इतना ही होता है कि टोटो सांस ले सकता है, बल्कि टोटो उसमें से बाहर नहीं निकल सकता है। तो टोटो ने उस थैले से बाहर निकलने के प्रयास किए और जब प्रयास किए तो उसका परिणाम ये निकला कि वह थैला टोटो के प्रयास करने पर या तो ज़मीन पर थोड़ा इधर-उधर लुढ़कने लगा या वह थोड़ा बहुत ज़मीन से ऊपर हवा में उछलने लगा। तो वहाँ दादाजी जब प्लेटफॉर्म पर खड़े थे टोटो को थैले में रख करके, जब टोटो ने निकलने के प्रयास किए और थैला लुढ़का या ज़मीन पर उछला, तो वहाँ पर जितने भी उत्सुक दर्शक थे उन दर्शकों ने एक प्रदर्शनी की भांति उस थैले को देखना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, दादाजी ट्रेन में बैठ गए, टोटो थैले के अंदर ही है और टोटो थैले में ही सहारनपुर पहुंच गया। अब दादाजी सहारनपुर स्टेशन पर उतरे और स्टेशन पर उतरने के बाद स्टेशन का जो टर्नस्टाइल था, जो एक घुमावदार दरवाज़ा था, उस दरवाजे पर टिकट कलेक्टर को अपना टिकट दिखा रहे थे। तभी क्या होता है, जो ये बंदर महाशय होते हैं टोटो, ये उस थैले में से झटके से अपना सिर बाहर निकालते हैं और बाहर निकाल के उस टिकट कलेक्टर की तरफ एक बड़ी शैतानीपूर्ण जो मुस्कुराहट होती है, उस मुस्कुराहट में मुख मुस्कुरा जाते हैं। तो एकदम बंदर थैले में से बाहर निकल के उस व्यक्ति के सामने मुस्कुराया। तो इस चीज़ से क्या है, वह टिकट कलेक्टर एकदम हक्का बक्का रह गया, भौचक्का रह गया।
और भौचक्का होने के बाद वो दादाजी से कहने लगा कि श्रीमान, आप अपने साथ एक कुत्ता लेकर आए हो, तो नियम के अनुसार आपको इस कुत्ते का किराया देना पड़ेगा। तो दादाजी ने उसको समझाया कि देखिए, आप एक बंदर को कुत्ता कहकर वर्गीकृत नहीं कर सकते हैं। दादाजी ने काफ़ी बहस की, लेकिन टिकट कलेक्टर ये मानने को तैयार नहीं हुआ कि ये बंदर है, कुत्ता नहीं है। तो दादाजी के समझाने के जितने भी प्रयास थे वो सारे के प्रयास, सारे प्रयास व्यर्थ चले गए और आखिरकार टिकट कलेक्टर ने दादाजी से उस टोटो नामक जो बंदर था उस बंदर को कुत्ता मान करके किराया वसूल लिया। तो दादाजी को गुस्सा आया और दादाजी ने अपने आप को सही साबित करने के लिए अपनी जेब में हाथ दिया और जेब में हाथ दे करके अपने पालतू कछुए को निकाला और कछुए को निकाल करके हथेली पे रख के उस टिकट कलेक्टर को दिखाते हुए कहने लगे, श्रीमान इसके लिए कितना किराया दूं? व्यंग कर रहे हैं, व्यंग करते हुए कह रहे हैं कि श्रीमान मैं इसके लिए कितना किराया दूं, क्योंकि आप तो हर एक प्राणी का, हर एक जानवर का किराया लेते हो। तो टिकट कलेक्टर जो है वह अपनी सूझबूझ से काम लेता है और अपनी तर्जनी उंगली से उस कछुए को थोड़ा सा दबाकर देखता है और दबाने के बाद जब वह पूरी तरह संतुष्ट हो जाता है कि ये कुत्ता नहीं है, तो दादाजी की ओर एक विजेता के रूप में देखते हुए कहता है, नो चार्ज, मैं इसका कोई किराया नहीं लूँगा। क्यों? क्योंकि ये कुत्ता नहीं है, मैं तो नियमानुसार केवल कुत्तों का ही किराया लेता हूँ। इस प्रकार से ये कहानी यहाँ तक अपन ने पढ़ ली थी। इससे आगे रस्किन बॉन्ड क्या बतलाते हैं कि आगे क्या हुआ, टोटो किस प्रकार से घर में रहा, किस प्रकार से घर में उसने लोगों को परेशान किया, तो इसको पढ़ने के लिए आप लगातार मेरे साथ बने रहिए। मैं आपको ले चलता हूँ कहानी के अगले हिस्से की ओर। तो देखिए, कहानी का अगला हिस्सा प्रारंभ होता है कि व्हेन टोटो वाज फाइनली, कि when Toto was finally accepted by grandmother, कि जब फाइनली अंततः, कि जब अंततः Toto was accepted by grandmother, Toto को दादी माँ ने एक्सेप्टेड स्वीकार कर लिया, अर्थात टोटो के बारे में दादी को पता लग गया और दादी ने जब टोटो को स्वीकार कर लिया, कहने का मतलब दादी ने टोटो को घर में रहने की अनुमति प्रदान कर दी। He was given a comfortable home, तो उसे एक कंफर्टेबल होम, एक आरामदायक, एक सुविधायुक्त घर प्रदान किया गया। इन द स्टेबल, स्टेबल का मतलब होता है अस्तबल, पशुओं का बाड़ा। कहाँ? अस्तबल। कि जब अंततः दादी माँ के द्वारा टोटो को स्वीकार कर लिया गया तो टोटो को अस्तबल में एक आरामदायक घर प्रदान कर दिया गया।
Where he had for a companion the family donkey Nana. अस्तबल में he had for a companion, उसे एक साथी मिला, कंपेनियन साथी, कि जो अस्तबल था उस अस्तबल में उसे एक साथी द फैमिली डंकी नाना, एक परिवार का गधा जिसका नाम था नाना। क्या था गधे का नाम? नाना। कि परिवार का एक गधा था नाना, अस्तबल में उसको वो नाना नामक साथी मिल गया। On Toto's first night in the stable, अब अस्तबल में टोटो की पहली रात, Toto's first night in the stable, अस्तबल में टोटो की पहली रात्रि, grandfather paid him a visit, paid him a visit to see if he was comfortable. कि टोटो की अस्तबल में पहली रात थी और उस पहली रात को ग्रैंडफादर जो दादाजी थे पेड हिम अ विजिट, देखने के लिए गए, टू सी यह जानने को, इफ ही वॉज कंफर्टेबल कि वह आराम से सुविधा से है या नहीं है। समझ गए कि अस्तबल में टोटो की पहली रात थी और उस पहली रात को दादाजी अस्तबल में ये देखने के लिए गए कि टोटो जो बंदर है वह उस अस्तबल में सुविधा से आराम से है या फिर नहीं है। टू his surprise, तो उनको आश्चर्य हुआ, दादाजी को आश्चर्य हुआ, ही फाउंड उन्होंने पाया, उन्होंने देखा नाना विदाउट अपारेंट कॉज, कि नाना नाम की जो गधी है वो गधी विदाउट अपारेंट कॉज, बिना किसी स्पष्ट कारण के, अपारेंट स्पष्ट, कि विदाउट अपारेंट कॉज बिना किसी स्पष्ट कारण से pulling at her halter, pulling हटना, दूर जाना, बिना किसी कारण से, पुलिंग एट हर हाल्टर अपनी नांद से, अपने जो नांद वाला जो खाने का क्षेत्र होता है उस खाने वाले क्षेत्र से दूर जा रही थी, and trying to keep her head, and trying और कोशिश कर रही थी, टू कीप हर हेड अपने सिर को as far as possible from a bundle of hay, एक घास के ढेर से दूर रखने की। आया समझ में कि वो गए तो उन्होंने जाकर के देखा कि नाना नाम की जो गधी है वह बिना किसी अपारेंट कॉज स्पष्ट कारण से पुलिंग एट हर हाल्टर अपनी नांद से दूर जा रही थी, and trying to keep her head और अपने सिर को दूर रखने की कोशिश में लगी थी, एज फार एज पॉसिबल उतनी दूर जितनी दूर वो रख सकती थी, from a bundle of hay एक घास के ढेर से, एक घास के गट्ठर से। क्लियर है? आगे देखिए, grandfather gave Nana a slap across her haunches. Slap, slap का मतलब होता है थप्पड़, चपात, और हंचेज, हंचेज का मतलब होता है पुट्ठे।
ठीक है, तो देखिए grandfather gave Nana a slap, दादाजी ने उस नाना नाम की गधी के हंचे पुट्ठों पर एक थप्पड़ मारा, उस पर एक चपाट लगा दी। एंड she jerk बैक, और थप्पड़ की वजह से she jerk बैक, वह झटके से बैक पीछे खिंची। थप्पड़ की वजह से she jerk back, वह झटके से पीछे की ओर खिंच गई। Dragging ToTo with her, dragging घसीटते हुए जाना, dragging ToTo with her, ToTo उसके साथ घसीटता हुआ चला गया। He had fastened on to her long ears, fasten दांत गड़ा लेना, he had fasten उसने दांत गड़ा रखे थे, on to her long ears उसके बड़े बड़े कानों पर, with his sharp little teeth अपने छोटे छोटे पैने दांतों से। आई बात समझ में कि जैसे ही दादाजी ने नाना नाम की गधी के पुट्ठों पर थप्पड़ मारा तो वह थप्पड़ के कारण झटके से पीछे खिंची और टोटो भी उसके साथ ड्रैगिंग घसीटता हुआ चला गया। क्यों? क्योंकि एट that time उस समय पर जो टोटो नाम का बंदर था, fasten on to her long ears अपने छोटे छोटे शार्पन टीथ नुकीले पैने दांतों को उसके लंबे से कान पर गड़ाकर बैठा हुआ था। इसलिए जैसे ही वह गधी पीछे सरकी, टोटो भी उसी के साथ झटके से घसीटता हुआ चला गया। आगे देखिए, ToTo and Nana never became friend. ToTo और नाना दोनों कभी मित्र नहीं बन पाए। कि टोटो और नाना आपस में कभी भी फ्रेंडशिप नहीं कर पाए, कभी भी मित्र नहीं बन पाए। आगे देखिए, a great treat for ToTo, कि फॉर टोटो, टोटो के लिए a great treat, treat, treat का मतलब होता है आव भगत। क्या होता है? आव भगत, स्वागत सम्मान। कि फॉर टोटो, टोटो के लिए अ ग्रेट ट्रीट, एक बहुत बड़ी आव भगत ड्यूरिंग कोल्ड विंटर, सर्दियों के दौरान, was the large bowl of warm water, पानी का एक बड़ा गर्म कटोरा होता था। आई समझ में कि ड्यूरिंग कोल्ड विंटर इवनिंग, सर्दियों की जो शाम होती थी उन शाम के दौरान a great treat for ToTo, ToTo के लिए एक बहुत बड़ी आप भगत was the large bowl of warm water, गर्म पानी का एक बड़ा सा कटोरा होती थी, given him by grandmother, जो कि दादी माँ के द्वारा उसको फॉर बाथ नहाने के लिए दिया जाता। बैठ गई समझ में? अब वापस रिपीट करता हूं, समझो कि सर्दी की शाम के दौरान टोटो नामक बंदर के लिए बहुत बड़ी आवभगत जो होती थी तो उसका एक रूप था। दादी माँ उसको सर्दी की शाम के दौरान नहाने के लिए गर्म पानी का एक बड़ा सा कटोरा दिया करती थी। He would cunningly test the temperature with his hand.
कनिंगली बड़ी चतुराई से, कि ही वह कनिंगली बड़ी चतुराई से वुड टेस्ट द टेम्परेचर, पानी के टेम्परेचर तापमान को चेक करता, उसकी जांच करता विद his hand अपने हाथ से, कि टोटो बड़ी ही चतुराई पूर्वक अपने हाथ से पानी के तापमान को जांचता। देन उसके बाद ग्रेजुअली धीरे धीरे step into the bath, step into the bath नहाने का काम करता। फर्स्ट वन फुट, पहले एक पैर डालता, देन द अदर उसके बाद दूसरा पैर डालता, as he had seen me doing जैसा कि वो मुझे करता हुआ देखता था। अब ये पोते के लिए आया मी, कि जैसा कि वो दादा के पोते को करता देखता था, दादा का पोता जिस तरीके से नहाता था बिल्कुल उसी की नकल में वह पानी को चेक करता, पर्याप्त मात्रा में गर्म पाए जाने पर एक पैर डालता, उसके बाद दूसरा पैर डालता। Until he was into the water up to his neck, और जब तक पानी में घुसता जब तक कि अप टू his neck पानी उसकी गर्दन तक नहीं आ जाता। अर्थात जब पानी उसकी गर्दन तक आता वह पानी में केवल गर्दन ही बचा पाता था पानी से ऊपर, तब तक वह पानी के अंदर जाता रहता। इस प्रकार से टोटो किया करता। वंस कंफर्टेबल, कंफर्टेबल आराम सुविधा, कि वंस कंफर्टेबल एक बार आराम महसूस होने पर, एक बार सुविधा महसूस होने पर, he would take the soap वह साबुन लेता, इन हिज हैंड अपने हाथों में और फीट और अपने पैरों में। अब समझ ले हाथों में और पैरों में लेने का मतलब कि एक बार जब उसको ऐसी सुविधा हो जाती, अर्थात वो ये जान जाता कि पानी नहाने के लिए बिल्कुल सही है, टेम्परेचर में ठीक है, ना तो ठंडा है ना गर्म है, जब उसको मज़ा आने लग जाता, he would take the soap in his hand और फीट, तो वह अपने हाथ पैरों पर साबुन लगाता, and rub himself all over, और ऊपर से नीचे तक पूरी तरह से खुद के शरीर को रगड़ता। When the water became cold, और जब पानी ठंडा होता, जब पानी ठंडा होने लगता, ही वुड गेट आउट, वह उससे बाहर निकलता, and ran as quickly, ran और दौड़ने लगता, as quickly as he could, उतनी तेजी से जितनी तेजी से वो दौड़ सकता था, टू द किचन फायर, रसोई में आग के पास, in order to dry himself, अपने आप को सुखाने के लिए। If anyone laughed at him, यदि कोई उस पर हंसता, लाफ्ड एट का मतलब होता है मजाक बनाना, यदि कोई उसका मजाक बना देता या कोई उसको देखकर हंसने लग जाता था, ड्यूरिंग दिस परफॉर्मेंस, इस क्रिया के दौरान कि नहाते समय और नहाने के बाद से रसोई की आग के पास दौड़ने की जो क्रिया होती थी, यदि इस क्रिया के दौरान कोई उसका मजाक बना देता, कोई उसको देखकर हंस जाता, ToTo's feeling would be hurt, तो टोटो की भावनाओं को चोट पहुंचती।
टोटो की भावनाओं को दुख होता and he would refuse to go on with his bath, और वह फिर go on with his bath नहाने से मना कर देता। अब उसको खिजन हो जाती कि इन्होंने मेरा मजाक बनाया है, अब मैं नहीं नहाऊंगा। One day ToTo nearly succeeded in boiling himself alive. समझो, वन डे एक दिन, टोटो नियरली, टोटो नियरली लगभग, सक्सीडेड सफल हुआ, इन बॉइलिंग हिमसेल्फ अलाइव अपने आप को अलाइव जीवित बॉइलिंग उबालने में। एक दिन टोटो स्वयं को जीवित उबालने में लगभग सफल हो गया। कैसे? A large kitchen kettle had been left on the fire. Large kitchen kettle, एक बड़ी सी केटली, हैड बीन लेफ्ट रखी गई थी, ऑन the fire आग के ऊपर, to boil for tea and ToTo, ToTo और चाय के पानी को गर्म करने के लिए। समझो कि एक दिन आग के ऊपर एक बड़ी सी केटली को चाय के लिए और टोटो के नहाने के लिए पानी गर्म हो इसलिए रखा गया। Finding himself with nothing better to do, कि finding himself nothing better to do, खुद को करने के लिए कोई काम नहीं मिला। फाइंडिंग हिमसेल्फ नथिंग, खुद को करने के लिए कोई अच्छा काम नहीं मिला। सो इसलिए ToTo decided to remove the lid, ToTo ने केटली के ढक्कन को हटाने का निर्णय किया। टोटो डिसाइडेड, टोटो ने निर्णय किया, रिमूव the lid, केटली के ढक्कन को हटाने का, लिड मानी ढक्कन। Finding the water just warm, finding और ढक्कन हटाने के बाद फाइंडिंग पाया द वाटर जस्ट वार्म कि पानी उतना गर्म है फॉर अ बाथ कि वो उससे नहा सकता है। Finding the water just warm enough as for a bath कि पानी नहाने के लिए प्रचुर मात्रा में, उपयुक्त मात्रा में गर्म हो चुका है, उसने ढक्कन हटा करके ये पाया। ही गॉट इन, तो वह केटली के अंदर घुस गया, with his head sticking out from the open kettle, और ओपन केटल, केटली के खुले हुए भाग से, केटली के खुले हुए हिस्से से हिज हेड स्टिकिंग आउट, उसका सिर स्टिकिंग आउट बाहर निकला हुआ था, अर्थात दिखाई दे रहा था, चमक रहा था। This was just fine for a while, this यह चीज was just fine for a while, कुछ समय के लिए तो बहुत अच्छी थी कि यह चीज जो थी जस्ट फाइन बहुत अच्छी रही फॉर अ वाइल थोड़े ही समय के लिए, until the water began to boil, जब तक पानी नहीं उबला, until the water began to boil कि जब तक पानी ने उबलना प्रारंभ नहीं किया तब तक यह चीज, कौन सी चीज, केटली के अंदर बैठा रहना बहुत अच्छा रहा।
ToTo then raised himself a little, और जब पानी गर्म हुआ, धीरे धीरे जैसे ही पानी गर्म होने लगा, ToTo raised himself a little, ToTo थोड़ा ऊपर उठा, टोटो थोड़ा केटली में ऊपर उठा। But finding it cold outside, लेकिन ऊपर उठते ही आउटसाइड बाहर के वातावरण में फाइंडिंग कोल्ड ठंड लगी। केटली में था जब तक गर्मी थी, लेकिन जैसे ही ऊपर खुले हुए क्षेत्र में से बाहर आया तो बाहर आते ही उसको कोल्ड, थोड़ी ठंड का अनुभव हुआ। So he sat down again, इसलिए वह दोबारा केटली में बैठ गया। He continue hopping up and down, वह कंटिन्यू लगातार hopping up and down, hop का मतलब होता है फुदकना, अपन यहाँ कह सकते हैं ऊपर नीचे होना। वह केटली में लगातार ऊपर नीचे होने लगा फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए। Until grandmother arrived and hauled him, जब तक उदक, फुदकने लगा, जब तक केटली में ऊपर होता रहा, जब तक कि दादी माँ ने आकर के हॉल्ड हिम, उसे खींचकर बाहर नहीं निकाला। Half boiled, half boiled out of the kettle, kettle से बाहर निकलने समय, बाहर आने पर हाफ बॉइल्ड, वह लगभग आधा उबल चुका था। इस प्रकार से एक दिन टोटो अपने आप को लगभग जीवित उबालने में सफल हो पाया। क्लियर है? आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इससे आगे के लेसन को अपन अगले वीडियो में पढ़ेंगे, तो आप लगातार कहानी को समझने के लिए वीडियोस देखते रहें, किसी भी वीडियो को मिस ना करें। ठीक है? Thanks for watching my video. Stay healthy and stay safe.